Hello everyone, welcome to agriculture Adda 24/7। Agriculture Adda 24/7 में आपका स्वागत है। तो शुरू करते हैं आज की अपनी क्लास। आज की अपनी क्लास में हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, आज आपने थंबनेल में देखा होगा कि हम लोग apricot को पढ़ने वाले हैं। क्या apricot पढ़ने वाले हैं, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट टेम्परेट फ्रूट क्रॉप है और यहाँ से आपके काफ़ी सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बनते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की अपनी क्लास। क्लास हम लोग लगभग अराउंड आज की जो क्लास है वो 40 क्लास है, यानी कि 40 क्लास हम लोग कंप्लीट करने जा रहे हैं। कितनी? 40 क्लास हम लोग कंप्लीट करने जा रहे हैं। आज की क्लास में हम लोग apricot पढ़ेंगे। क्या apricot पढ़ेंगे? काफ़ी इंपॉर्टेंट फ्रूट है, ठीक है। यहाँ से कुछ क्वेश्चंस आपके बन जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं कि आज क्या इंपॉर्टेंट रहने वाला है। ठीक है बच्चे, शुरू किया जाए आज की अपनी क्लास। एक बार आप लोग जल्दी से स्टार्ट कर दिए, शेयर करिए और उसके बाद हम लोग शुरू करते हैं। देखिए, जिन्होंने, जो बच्चे नए हैं चैनल पे, जिन्होंने अभी चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया है, वो एक बार चैनल को क्या करें, लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। agriculture adda247 आपको लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। उसके बाद ये है हमारा एप्लीकेशन। क्या ये है एप्लीकेशन agriculture adda का। ये adda247 का एप्लीकेशन है जिसमें agriculture का अलग सेक्शन है। आप जाके इसको डाउनलोड कर सकते हैं। ऐप पे आपको बहुत सारी चीज़ें मिलने वाली हैं। यहाँ पे सारे सेक्शंस अलग से डिवाइड किए गए हैं। इन सारे सेक्शंस में आपको सारी चीज़ें मिलेंगी। उसके बाद यहाँ पे क्विज़ वगैरह भी आपके होते रहते हैं, तो आप जाके वहाँ पे क्विज़ को क्या कर सकते हैं, आप वहाँ पे जाके क्विज़ भी लगा सकते हैं। ठीक है, तो चलिए अब हम शुरू करते हैं अपनी क्लास और देखते हैं। Very good evening to Bhumika and Shubham. चलिए शुरू किया जाए। तो अब हम लोग पढ़ने वाले हैं क्या, हम लोग apricot पढ़ने वाले हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट है। क्या है? काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। Apricot पढ़ने वाले हैं। आपने फ्रूट उम्मीद करते हैं देखा होगा, नहीं भी देखा है तो कोई बात नहीं, हम आपको दिखा देंगे। टेम्परेट फ्रूट्स की कैटेगरी में आता है। किसमें? टेम्परेट फ्रूट्स की कैटेगरी में आपका आता है। ठीक है, फैमिली जो है वो है रोजेसी। कौन सी फैमिली है? फैमिली रोजेसी है। और सब फैमिली की बात करें तो प्रूनियोडी है। प्रूनियोडी सब फैमिली होती है। और सब फैमिली से क्वेश्चंस बहुत रेयर है कि करे, लेकिन जो जीनस है, जीनस है आपका प्रूनस और स्पीसीज है आपकी अर्मेनिका। अर्मेनिका क्या? अर्मेनिका। ठीक है, तो आप इसको याद रखेंगे।
Apricot का जो बोटेनिकल नेम बना वो प्रूनस अर्मेनिका बना, ठीक है। तो बेसिक क्रोमोसोम नंबर की अगर बात करेंगे तो आठ हैं और सोमैटिक क्रोमोसोम नंबर की बात करेंगे यानी कि टू एन की बात करेंगे तो सोलह है। कितने? एन बराबर आठ और टू एन बराबर सोलह। तो चलिए ये इसका एक तरीके से देखा जाए तो बेसिक है। आपने देखा फैमिली के बारे में, हमने डिस्कस किया सब फैमिली के बारे में, उसके बाद हमने डिस्कस किया जीनस के बारे में, जीनस प्रूनेस कौन सा, प्रूनस के बारे में, स्पीसीज के बारे में, क्रोमोसोम के बारे में, ठीक है। तो ये हमने देखा पीच के थोड़ा सा बोटेनिकल डिस्क्रिप्शन था, यानी कि पीच के बारे में हमने थोड़ा सा बोटेनिकल नॉलेज रखी। अब आगे चलते हैं, आगे बात करते हैं, आगे देखते हैं कि क्या इंपॉर्टेंट होने वाला है आगे, ठीक है। चलिए बात कर लेते हैं इंट्रोडक्शन की। कह रहा है apricot is an important fruit crop of mild hill and dry temperate region of the country. कह रहा है कि माइल्ड हिल एरियाज पे, बहुत ज़्यादा हिली एरियाज नहीं चाहिए और ड्राई टेम्परेट चाहिए। कैसा? ड्राई टेम्परेट चाहिए। अगर ड्राई टेम्परेट देखो की बात करें बच्चा, तो ड्राई टेम्परेट की जो कंडीशन है अपने यहाँ इंडिया की अगर बात करें तो ड्राई टेम्परेट की कंडीशन कहाँ पे है? जो लद्दाख वाला रीजन है, कौन सा? जो लद्दाख वाला रीजन है वहाँ पे आपका, जो लद्दाख वाला रीजन है वहाँ पे आपका क्या होता है, वहाँ पे आपका जो लद्दाख वाला रीजन है वहाँ पे आपका क्या है, वहाँ पे आपको ऐसी क्लाइमेट मिलेगी देखने को, यानी कि ड्राई टेम्परेट, यानी कि ठंड भी पड़ेगी और सूखी ठंड पड़ेगी। कैसी? ड्राई टेम्परेट कंडीशन वहाँ पे आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। Its fruits are attractive, delicious and highly nutritious. कह रहा है कि जो फ्रूट क्वालिटी है बहुत बेहतरीन होती है, बहुत अच्छे फ्रूट्स होते हैं, ठीक है। उसके बाद कह रहा है it is very rich in vitamin A and also contain more carbohydrate, proteins and phosphorus than majority of common fruits. कह रहा है कि जो नॉर्मल कॉमन फ्रूट्स हैं उनसे ज़्यादा क्या पाया जाता है, उनसे ज़्यादा इसमें आपका विटामिन्स, कार्बोहाइड्रेट और आपका फास्फोरस वगैरह पाया जाता है। आगे बात करते हैं, कह रहा they are mostly used as a dessert. Dessert का मतलब है कि नॉर्मली ऐसे ही खाए जाते हैं। And because of perishable nature it can be canned, frozen और ड्राइड। देखो होता क्या है कि जो फ्रूट्स है, ये फ्रूट की जो क्वालिटी है बहुत ज़्यादा हाईली परसिएबल है, यानी कि ज़्यादा दिन तक आप इसको नहीं स्टोर कर सकते हैं। तो स्टोर करने के दूसरे तरीके अपनाए जाते हैं, जैसे कौन-कौन से, या तो आप इसको कैन कर दो, ठीक है, या तो आप इसको फ्रोजन कर दो, या फिर आप इसको सुखा लो, यानी कि अब मार्केट में आप देखते होंगे तो ड्राई apricot आते हैं। कैसे? ड्राई apricot आपको देखने को मिलेंगे, यानी कि सूखे हुए apricot आपको देखने को मिलेंगे। कह रहा the fruits are Also processed into jam, nectar and squash. इनसे आप जैम, नेक्टर और स्क्वैश बना सकते हैं। क्या कर सकते हैं? जैम, नेक्टर और स्क्वैश भी बना सकते हैं। चलिए आगे चलते हैं, आगे बात करते हैं। ये है आपका फ्रूट। क्या है? ये है आपका फ्रूट। बहुत अच्छा फ्रूट होता है, बहुत प्यारा फ्रूट होता है। क्या? बहुत अच्छा फ्रूट है, बहुत अच्छा लगता है खाने में, बहुत ही स्वादिष्ट होता है। कैसा? बहुत ही स्वादिष्ट होता है। उम्मीद करते हैं कि आप लोगों ने खाया होगा, हो सकता है कि आप लोगों ने ऐसा खाया हो। ठीक है, देखने में बिल्कुल पीच जैसा लग रहा है। कैसा? पीच और प्लम जैसा है ना। ठीक है, तो वैसे ही लगता है। क्यों? क्योंकि ये टेम्परेट फ्रूट्स की कैटेगरी में आता है। ठीक है, ये चीज़ यहाँ तक समझ में आई। फ्रूट्स आपको देख लिया, अब आप आइडिया लगा सकते हैं कि apricot देखने में कैसा लगता है। चलिए आगे बात करते हैं ओरिजिन और डिस्ट्रीब्यूशन की। किसकी? ओरिजिन और डिस्ट्रीब्यूशन की बात करते हैं। कह रहा the cultivated apricot has its origin in western China. कहाँ पे इसका जो उत्पत्ति स्थान है वो कहाँ पे है? वो है आपका वेस्टर्न चाइना में या चाइना में। ठीक है, उसके बाद कह रहा है the apricot fruit moved westward, मतलब वहाँ से कहाँ? पश्चिम की तरफ मूव हुआ, यानी कि कहाँ से? सेंट्रल एशिया। ये जो वेस्टर्न चाइना वाला रीजन है ये आपका सेंट्रल एशिया में आएगा। किसमें? सेंट्रल एशिया में आएगा। तो कह रहा है westward from Central Asia through Iran and Trans Caucasus region and reach Italy during first century. कह रहा है कि वहाँ से ये मूव करना स्टार्ट किया चारों तरफ। ठीक है, यानी कि वहाँ से इसका क्या हुआ, वहाँ से ये ट्रांसफ़र होना स्टार्ट हुआ। कहाँ? पहले ईरान गया, ईरान से कहाँ? जो कॉकेसस पर्वत है, यानी कि ट्रांस कॉकेसस, कॉकेसस को पार करते हुए भी उधर चला गया। उसके बाद कह रहा है तो इंग्लैंड पहुंचा कब? थर्टीन सेंचुरी में, and to North America by 1720, और अमेरिका पहुंचा 1720 के आसपास। ठीक है, उसके बाद कह रहा commercial cultivation of apricot in India is recent origin and was started by European settler and missionaries after 1870। तो ये चीज़ हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। क्या जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है कि इंडिया में कब आया, जो यूरोपीय हमारे यहाँ आए थे उस उन यूरोपीय के द्वारा ये हमारे यहाँ पे आया, यानी कि यूरोपियन मिशनरीज वगैरह जब आए 1870 के बाद, तब हमारे यहाँ पे ये आया। उसके बाद कह रहे हैं presently apricot is grown commercially in the hill of Himachal Pradesh, Jammu Kashmir, Uttarakhand and to a limited extent in north eastern hills. ठीक है, तो ये कहाँ पे? जम्मू कश्मीर, आपका हिमाचल प्रदेश वगैरह वाले जो एरियाज हैं वहाँ पे ये अच्छे से ग्रो कराया जा रहा है। आगे चलते हैं, आगे चलते हैं, बात करते हैं क्लाइमेट की। किसकी? क्लाइमेट की बात करते हैं और क्लाइमेट पे देखते हैं क्या है। कह रहा apricot can be successfully grown an altitude between 900 to 2000 metre mean sea level. कह रहा है ये 900 से न, अ, कितना 2000 मीटर मीन सी लेवल तक ग्रो कर सकते हैं। और कह रहा है the white fleshed sweet kernelled apricot required cooler climate and are grown in dry temperate region up to 3000 mean sea level. कह रहा है कि वाइट फ्लेश, जिनका फ्लेश कैसा है, वाइट फ्लेश है, और जो कर्नेल है वो कैसा है, स्वीट कर्नेल एप्रिकॉट्स कैसे होते हैं, कहाँ पे ग्रो करते हैं, ड्राई टेम्परेट रीजन में ग्रो करते हैं और 3000 मीटर मीन सी लेवल तक की ऊंचाई पे ग्रो करते हैं। ठीक है बच्चे, चलिए कह रहा द लॉन्ग कूल विंटर, यानी कि 300 से लेके 900 चिलिंग आवर। अगर जो चिलिंग आवर है वो कितने चाहिए इसको, 300 टू 900 आवर्स चाहिए इसको, किसके लिए, चिलिंग इंजरी को रिक्वायर करने, ए, चिलिंग टेम्परेचर को, अ, चिलिंग रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए। कह रहा frost free and warm spring are favourable for fruiting. कह रहा है कि फ्रॉस्ट फ्री यानी कि पाला नहीं पड़ना चाहिए, और वार्म स्प्रिंग, जब स्प्रिंग का सीजन आएगा तो हल्का सा वार्म स्प्रिंग होगा, फ्रूटिंग के लिए सबसे फेवरेबल होता है। कह रहा average summer temperature between 16 to 32 degree centigrade is suitable for growth and quality fruit production. कह रहा है कि जो एवरेज टेम्परेचर चाहिए 16 से 32 डिग्री सेंटीग्रेड का चाहिए, किसके लिए, एवरेज फ्रूट प्रोडक्शन के लिए। ठीक है, ये एवरेज टेम्परेचर है बच्चे, ध्यान रखना इस बात को। आगे चलते हैं, बात करते हैं सॉइल की। किसकी, सॉइल की बात करते हैं। सॉइल की बात करते हैं। कह रहा apricot is quite hardy and can be grown in most of the soil but deep fertile and well drained loamy soil. कौन सी, loamy soil are much suitable for its growth and development. कह रहा जो इसके लिए परफेक्ट सॉइल चाहिए वो कैसी चाहिए, वो लोमी सॉइल चाहिए, यानी कि वेल ड्रेन्ड लोमी सॉइल चाहिए जो आपकी सबसे बढ़िया होती है इसकी ग्रोथ के लिए। कह रहा the B H, the P H of the soil should be 6.0 to 6.8। कह रहा जो पीएच चाहिए वो 6.0 से लेके 6.8 चाहिए। In Ladakh and the Kinnaur large wild apricot trees are found growing in sandy soil, well drained soil which is not very fertile. देखो जो लद्दाख का रीजन है वो apricot के बिहाफ से बहुत फेमस रीजन है। कैसा, लद्दाख का जो रीजन है वो apricot के बिहाफ से बहुत फेमस रीजन है, क्योंकि यहाँ पे क्या लद्दाख वाले रीजन में बहुत डाइवर्सिटी है। कैसी, काफ़ी डाइवर्सिटी है apricot के लेकर, और वहाँ पे बहुत सारे ऐसे प्लांट्स हैं जो आपके क्या करते हैं, जो वेरी, जो बिल्कुल लेस पुअर फर्टाइल है उस पर भी क्या करते हैं, ग्रो करते हैं।
नॉर्मली अगर आपको ग्रो करना है तो 6 टू 6.8 पीएच जो होता है वो सफिशिएंट होता है apricot के ग्रो करने के लिए। चलिए आगे चलते हैं, वैरायटीज़ की बात करते हैं। किसकी? वैरायटीज़ की बात करते हैं तो कह रहा है आपकी जो वैरायटी है चरमाग्स, उसके बाद है आपका कैसा, उसके बाद है मोर परख, और फिर है टर्की, टर्की के बाद है सेंट एम्ब्रियोज, उसके बाद है सिप्लेस अर्ली, और आपकी है चौबतिया अलंकार, चौबतिया मधु, चौबतिया केसरी। ये सब क्या है? ये सब काफ़ी पॉपुलर वैरायटीज़ हैं आपकी। किसकी? ये सब आपकी काफ़ी पॉपुलर वैरायटीज़ हैं आपकी apricot की। ठीक है, किसकी? Apricot की। यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं बच्चे? यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं? चलिए, अगर यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं तो अब चलते हैं आगे और आगे देखते हैं। बात करते हैं रूट स्टॉक की। किसकी? रूट स्टॉक की बात करते हैं। ठीक है, कह रहा apricots are commercially propagated by grafting और budding on the root stock. The multiplication through cutting is rarely done at it is gives very low rooting success. कह रहा है कि वैसे तो इसका प्रोपोगेशन कट ग्राफ्टिंग और बडिंग से किया जाता है। किससे? ग्राफ्टिंग और बडिंग से किया जाता है। बट जब रूट स्टॉक को ग्रो कराने की बात आती है तो रूट स्टॉक को किससे? कटिंग से ग्रो कराते हैं। बट एक प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम क्या है कि जो रूटिंग है वो वेरी स्लो होती है। क्या होती है? रूटिंग वेरी स्लो होती है। ठीक है, उसके बाद कह रहा है वाइल्ड apricot, कौन सा? Wild apricot, wild peaches seedlings are commercially used as a root stock. तो रूट स्टॉक के तौर पर किसको इस्तेमाल कर रहे हैं? वाइल्ड पीचेस को और वाइल्ड apricot को एज ए रूट स्टॉक आप इस्तेमाल कर रहे हैं। However wild apricot seedlings are generally preferred as a root stock because the graft union is good and the tree are more vigorous than on plum और वाइल्ड पीचेस सीडलिंग। कह रहे हैं कि वाइल्ड apricot सबसे बढ़िया यूज होता है, क्यों? क्योंकि इसमें ग्राफ्ट यूनियन आराम से असेंबल हो जाती है, ग्राफ्ट इन इनकम्पैटिबिलिटी की समस्या देखने को नहीं मिलती है, जिसकी वजह से क्या वाइल्ड apricot को प्रेफर्ड किया जाता है। ठीक है, और जो प्लांट है आपका वो भी कैसा होता है? विगरस होता है। ठीक है बच्चे, यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं। चलिए आगे चलते हैं, आगे चलते हैं, बात करते हैं रूट स्टॉक की। किसकी? रूट स्टॉक की बात करते हैं तो कह रहा है peach is a satisfactory root stock. उसी के आगे है दू-, दूसरी हेडिंग है, आप लोग ये मत समझना कि फिर दोबारा से रिपीट कर रहे हैं, नहीं, उसके आगे की हेडिंग है। ठीक है, कह रहा peach is a satisfactory root stock for light soil and dry condition, but sometimes Graft union is enlarged और रफ। कह रहा है कि वैसे तो लाइट सॉइल में पीच आपका अच्छा काम करता है एज ए रूट स्टॉक, लेकिन समस्या क्या है कि इसमें ग्राफ्ट यूनियन या ग्राफ्ट इनलार्ज की जो समस्या है वो ज़्यादा बड़ी हो जाती है, यानी कि ग्राफ्ट यूनियन जो है वो इनलार्ज और रफ हो जाता है, ठीक है, यानी कि डैमेज होने के चांसेस जो हैं वो थोड़े से बढ़ जाते हैं। उसके बाद कह रहा है in heavy soil under excessive soil moisture condition apricot on on myrobalan plum makes better growth. कह रहा है कि अगर हाई सॉइल मॉइस्चर कंडीशन है, यानी कि वाटर लॉगिंग कंडीशन जैसी समस्या अगर है, तो वहाँ पे जो मायरोबलम प्लम है वो आपका एज ए रूट स्टॉक इस्तेमाल कर लिया जाता है। ठीक है बच्चे, यहाँ तक कोई समस्या है? यहाँ तक कोई समस्या है? कमेंट करके बताओ जल्दी से कि यहाँ तक कोई समस्या है क्या। चलिए आगे चलते हैं। अब बात करते हैं प्लांटिंग की। किसकी बात करते हैं? अब बात करते हैं प्लांटिंग की। ठीक है, किसकी बात करते हैं? बात करते हैं प्लांटिंग की। कह रहा the apricot plants are planted during the dormant season. मैंने आपको एक बात बताई थी, बहुत पहले समझाई थी कि जब भी हम किसका टेम्परेट फ्रूट्स का प्लांटेशन करेंगे, प्लांटिंग करेंगे, तो हमेशा डॉर्मेंट सीजन में करेंगे, ज़्यादातर मोस्ट ऑफ द केसेस में। ठीक है, और अगर हम एवरग्रीन फ्रूट्स का करेंगे तो मोस्ट ऑफ द केसेस में जो आपके फ्रूट प्लांट होंगे वो किसमें होंगे? वो आपके रेनी सीजन में होते हैं। ठीक है, तो ये थोड़ा सा कॉमन है। कह रहा है तो वही बात यहाँ पे कह रहा है कि apricots plants are planted during the dormant season that is end of the December to February. कब, कौन से टाइम में? दिसंबर से लेके फरवरी के टाइम में क्या करते हैं? सर थोड़ा स्लो पढ़ाओ बच्चा, और स्लो पढ़ाएं, चलिए स्लो पढ़ाते हैं। कह रहा है कि एप्रीकॉट के जो प्लांट्स हैं वो डॉर्मेंट सीजन में, किसमें? डॉर्मेंट सीजन में उनको प्लांट करते हैं। तो डॉर्मेंट सीजन में जब प्लांट करते हैं तो डॉर्मेंट सीजन में क्या होता है कि अब मैंने आपको बताया था कि डॉर्मेंट सीजन में क्या होता है कि जो आपके टेम्परेट फ्रूट्स हैं वो सारे डॉर्मेंट सीजन में ज़्यादातर मोस्ट ऑफ द केस में, और जो आपके एवरग्रीन हैं वो कैसे होते हैं, वो आपके रेनी सीजन में प्लांट किए जाते हैं। तो इनकी जो प्लांटिंग है वो फरवरी से लेके जनवरी, दिसंबर से लेके फरवरी तक की जाती है। ठीक है, उसके बाद कह रहा but early planting gives better establishment. क्या अगर आपने अर्ली प्लांटिंग कर दी तो जो आपके प्लांट का एस्टेब्लिशमेंट है वो अच्छा होता है। क्या होता है? अगर आपने अर्ली प्लांटिंग कर दी तो एस्टेब्लिशमेंट अच्छा होगा। आगे कह रहा है on the flat land, flat land पे regular planting layout system such as square and triangular is followed.
कह रहा है कि अगर लैंड प्लेन है, कैसी, अगर लैंड प्लेन है तो वहाँ पे स्क्वायर सिस्टम, कौन सी स्क्वायर सिस्टम या फिर ट्राई एंगुलर सिस्टम, कौन सा ट्राई एंगुलर सिस्टम जो है वो आप इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। लेकिन अगर आप हिल स्लोप है यानी कि पहाड़ी क्षेत्र है तो उस पर कंटूर सिस्टम का इस्तेमाल करते हैं, किसके लिए, प्लांटिंग के लिए, ठीक है। ये बात आपको समझ में आ गई, जनरली प्रैक्टिस करते हैं किसका, ठीक है। चलिए यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं, आगे बात करते हैं। कह रहा the spacing of plant varies with the soil, climate and vigour of variety and root stock. कह रहा है कि जो स्पेसिंग है किसकी, जो प्लांट की स्पेसिंग है वो वेरीज करती है किस पे, सॉइल पे, क्लाइमेट पे, वैरायटी पे और प्लांट के विगर पे। तो इन चीज़ों पे वेरीज करती है, तो नॉर्मली रखते कितनी है, तो कह रहा है कि the plants are generally planted at a spacing of six into six metre. कितना कह रहा है कि जनरली जो हम प्लांटिंग डिस्टेंस रखते हैं वो कितनी रखते हैं, वो हम रखते हैं सिक्स इंटू सिक्स मीटर। ठीक है बच्चे, यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं। कितनी रखते हैं, सिक्स इंटू सिक्स मीटर हम लोग प्लांटिंग रखते हैं। चलिए अब आगे चलते हैं और आगे देखते हैं। अब बात करते हैं ट्रेनिंग की। किसकी, ट्रेनिंग की बात करते हैं। चलिए कह रहा है the apricot is trained to open vase and modified central leader system. कह रहा है apricot को दो उसमें ट्रेन कर देते हैं, ओपन सेंटर सिस्टम में भी कर सकते हैं, ठीक है, और मॉडिफाइड में भी कर सकते हैं। किसमें, मॉडिफाइड में भी ट्रेन कर सकते हैं, ठीक है। ओपन सेंटर सिस्टम में भी कर सकते हैं और मॉडिफाइड में भी कर सकते हैं, ठीक है। कह रहा training through the open way system of training is more popular in hilly region. लेकिन हमने अभी बताया आपको कि हम इन दोनों से कर सकते हैं, लेकिन इन दोनों में जो सबसे ज़्यादा पॉपुलर है, क्या इन दोनों में जो सबसे ज़्यादा पॉपुलर होगा वो कौन सा होगा, इन दोनों में जो सबसे ज़्यादा पॉपुलर है वो आपका ओपन सेंटर सिस्टम पॉपुलर है, लेकिन कहाँ पे, हिली रीजन पे, जो पहाड़ वाले क्षेत्र हैं वहाँ पे आपका ओपन सेंटर सिस्टम अपनाया जाता है। उसके बाद कह रहा है one year plant is headed back at about 62 centimetre above the ground leader. एक साल का प्लांट है, उसको आपने यहाँ से हेड बैक कर दिया, कितने, 60 से 70 सेंटीमीटर ग्राउंड लेवल से। And 3 to 5 well spread shoots are allowed to grow. कह रहा 3 से 5 क्या सूट्स आपने अलाउड टू ग्रो कर दिए in the directions, in all the directions while Undesirable shoots are pinched off during summer. कह रहा है कि आपने क्या किया, 60 से सेंटीमीटर हाइट से, से उसको क्या कर दिया, हेडिंग बैक कर दिया और वहीं से आपने 3 से 5 सूट को सिलेक्ट कर लिया और उसके बाद क्या कर दिया, उनको ग्रो करने दिया। ये वही टेक्निक्स है जो हमने उसमें आपको बताई थी। किसमें, हमने जब आपको, अ, ट्रेनिंग पढ़ा रहे थे, जब हम ओपन सेंटर सिस्टम बता रहे थे, तब हम आपको बताए थे कि कैसे ओपन सेंटर सिस्टम को डेवलप किया जाता है, उसको वही सेम चीज़ें यहाँ पे फिर डिस्कस की जा रही हैं। ठीक है, चलिए यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं बच्चे? अगर यहाँ तक क्लियर हैं तो अब आगे चलते हैं, बात करते हैं प्रूनिंग की। किसकी? प्रूनिंग की बात करते हैं। ठीक है, प्रूनिंग की बात करते हैं। कह रहा apricot bears on spur and laterally 1 year old shoot. क्या कह रहा है कि जो apricot है इसके जो फ्रूट्स होते हैं वो किस पे, वो स्पर पे बियर करते हैं, यानी कि स्पर पे आते हैं। इस पर आपको पता है कि 1 ईयर ओल्ड सूट होता है, ठीक है, उस पे, उस पे फ्रूट्स आते हैं। कह रहा the spur have a short life of 3 to 4 years. कह रहा इस पर कितना, कितनी लाइफ होती है, 3 से 4 साल होती है, यानी कि 3 से 4 साल इस पर फ्रूटिंग करेगा। कितने साल? 3 से 4 साल तक इस पर में फ्रूटिंग होगी, उसके बाद इस पर में फ्रूटिंग नहीं होगी। इसीलिए कह रहा है कि जो इस पर की लाइफ है वो कितनी है, वो उसकी 3 से 4 साल है। ठीक है, फिर कह रहा है and many of them also get broken during the fruit plucking. कह रहा है कि 3 से 4 साल लाइफ है, उसके बाद जब हम हार्वेस्टिंग कर रहे होते हैं तो बहुत सारे स्पर्स क्या होते हैं, टूट जाते हैं। ठीक है, कह रहा है the production of young growth is therefore essential for the initiation of new spurs which generally taken place at the base of growing lateral. कह रहा है कि अगर आपको प्रोडक्शन चाहिए तो प्रोडक्शन चाहिए तो प्रोडक्शन तभी होगा जब उसमें नई ग्रोथ आएगी। जब नई ग्रोथ आएगी तो नए स्पर्स निकलेंगे, और जब नए स्पर निकलेंगे तो ही उन पे क्या फ्रूट्स आएँगे। तो अब ये क्या करेंगे, नई ग्रोथ लाने के लिए हमको प्रूनिंग करनी पड़ेगी। क्या करना पड़ेगा, नई ग्रोथ को लाने के लिए हमको उसमें प्रूनिंग करनी पड़ेगी, तभी तो उसमें क्या होगा, तभी उसमें जब स्पर आएँगे तो प्रोडक्शन होगा। और स्पर आते कहाँ हैं, स्पर आते हैं आपके जो ग्रोइंग लेटरल्स होती हैं, यानी कि जो लेटरल ब्रांचेस हैं उन पे आपके स्पर आते हैं। कह रहा in young bearing tree pruning should be light and corrective type. कह रहा है कि जो नए प्लांट्स हैं उनमें प्रूनिंग लाइट यानी कि हल्की होनी चाहिए, और इसके साथ साथ करेक्टिव टाइप यानी कि सही ढंग से जहाँ पे आपको नीड है वहाँ प्रूनिंग करनी है, जहाँ पे आपको नीड नहीं है वहाँ पे प्रूनिंग नहीं करनी। But in case of older tree heavy pruning should be done to maintain the balance between vegetative growth and fruiting.
कह रहा है कि अगर आपका प्लांट्स पुराने हो गए हैं, यानी कि आपके प्लांट ओल्ड हो गए हैं, तो उसमें आपको क्या करना है, तब आपको उसमें हैवी प्रूनिंग करनी है। ठीक है बच्चे, यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं, ताकि जो बैलेंस है वेजिटेटिव ग्रोथ का और फ्रूटिंग का बना रहे, क्योंकि वेजिटेटिव ग्रोथ होती रहेगी तो फ्रूटिंग आपकी होती रहेगी। ठीक है बच्चे, चलिए अब बात करते हैं फ्लावरिंग की। कह रहा है in apricot usually three buds develop in the axil of a leaf at each node of a shoot and spur. कह रहा है कि थ्री, तीन बड डेवलप होती हैं कहाँ पे, लीफ एक्सिल पे। लीफ एक्सिल पे तीन बड डेवलप होती हैं और उन्हीं पे क्या डेवलप होते हैं, उन्हीं पे आपके सूट्स और इस पर आपके डेवलप होते हैं। ठीक है, कह रहा है the central one being a vegetative bud and the two side buds are floral bud. कह रहा तीन बड डेवलप होती हैं जिसमें जो बीच वाली बड होती है वो आपकी वेजिटेटिव बड होती है, यानी कि वो उस ग्रोथ को और आगे बढ़ाएगी। लेकिन इसमें क्या होता है कि बाकी जो साइड की दो होती हैं वो एज ए फ्लोरल बड होती हैं, यानी कि वो फ्लावर को डेवलप करती हैं। ठीक है, कह रहा time of flowering and its duration varies with the variety and the prevailing weather condition. कह रहा है कि जो इसका टाइम होता है वह उसका ये वेरी करता है किसके साथ साथ, फ्लावरिंग के साथ साथ, यानी कि कंडीशन के हिसाब से क्या करता है, वेरी करता रहता है। ठीक है बच्चे, चलिए अब आगे चलते हैं, आगे देखते हैं, बात करते हैं किसकी, पॉलिनेशन की एंड फ्रूट सेट की। किसकी, पॉलिनेशन और फ्रूट सेट की बात करते हैं। कह रहा है कि most of the commercial as apricot are self fruitful. कैसा, most of the commercial apricot varieties जो हैं वो सब कैसी हैं, सेल्फ फ्रूटफुल हैं, यानी कि उनको ज़्यादा दिक्कत नहीं होती है, फ्रूट, अ, मतलब पॉलिनाइजर वगैरह की ज़रूरत नहीं पड़ती है, वो आपकी सेल्फ फ्रूटफुल वैरायटी है। And set fruits without pollinizer. क्या कह रहा, बिना पॉलिनाइजर के वो क्या करती हैं, बिना पॉलिनाइजर के ही फ्रूट सेट हो जाते हैं, मतलब इनमें पॉलिनाइजर की आवश्यकता नहीं पड़ती है। पॉलिनाइजर तो आप लोग समझ रहे हैं ना किसे कहते हैं पॉलिनाइजर। कह रहा है however varieties like Charmags and Perfection have been reported self incompatible. कह रहा कुछ वैरायटी है जो सेल्फ इनकम्पैटिबल हैं। कैसी हैं, कुछ सेल्फ इनकम्पैटिबल हैं। ये दोनों जो वैरायटी हैं ये कैसी हैं, ये सेल्फ इनकम्पैटिबल हैं, मतलब कि इनके जो फ्लावर है उसके फ्लावर में जो मेल पोर्शन है वो फीमेल को फर्टाइल करने के लिए परफेक्ट नहीं है। क्या स्वयं के फ्लावर में ही जो मेल और फीमेल हैं वो एक दूसरे से फर्टाइल नहीं होते हैं, ठीक है, यानी कि सेल्फ इनकम्पैटिबिलिटी का ये मतलब होता है, ठीक है। तो ऐसी वैरायटीज़ को पॉलिनाइजर चाहिए होता है, यानी कि दूसरा फ्लावर, दूसरा प्लांट चाहिए होता है जहां से पॉलन आके फीमेल को फर्टाइल कर सकें। कह रहा there is generally a good fruit set in apricot cultivars growing in appropriate climatic condition. क्या कह रहा है कि जो जनरली है वो क्लाइमेट जो होती है, ग्रोइंग कल्टीवर्स हैं वो क्या करती हैं, एक अप्रोप्रिएट क्लाइमेट में आपका अच्छे ढंग से प्रोडक्शन करती हैं। क्लाइमेट मैंने आपको बताई थी कि कौन सी ड्राई वेदर अगर है या ड्राई टेम्परेट है तो सबसे बेटर रहता है इसके प्रोडक्शन के लिए, ठीक है। यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं बच्चे। चलिए आगे चलते हैं, बात करते हैं फ्रूट थिनिंग की। किसकी? थिनिंग की। कह रहा fruit set is an fruit set in apricot is rather heavy which result into undersized fruits and also increase the tendency of biennial bearing. कह रहा है कि इसमें जो फ्रूट्स आते हैं बहुत हैवी फ्रूट्स आते हैं, यानी कि जो फ्रूटिंग होती है बहुत हैवी फ्रूटिंग होती है। तो अगर हम पूरी हैवी फ्रूटिंग को लेंगे तो क्या होगा, एक तो हमारा फ्रूट का जो साइज़ है वो छोटा हो जाएगा और उसके साथ साथ क्या होगा कि जो बाइनियल बियरिंग की समस्या है वो शुरू हो जाएगी। किसकी? बाइनियल बियरिंग की समस्या शुरू हो जाएगी, यानी कि दो साल में एक बार फलन आएगा, ठीक है। उसके बाद कह रहा है fruit thinning improves fruit size, promotes regulator bearing, decrease limb breakage due to heavy crop load. कह रहा है कि थिनिंग हम क्यों करेंगे? थिनिंग हम करेंगे किसके लिए? थिनिंग हम करेंगे हमारा फ्रूट का साइज अच्छा होगा, जो रेगुलेट बियरिंग है, रेगुलर बियरिंग है वो बढ़ेगी, और साथ साथ जो लिम्ब ब्रेकेज हैं यानी कि जो हमारी ब्रांचेस टूट जाती हैं वो भी नहीं टूटेंगी। किसकी वजह से? हैवी क्रॉप लोड की वजह से। फिर कह रहा है fruit thinning should be done with 40 days after full bloom. कह रहा है कि फुल ब्लूम के 40 डेज बाद क्या होता है, फ्रूट थिनिंग की जाती है, that is during the last week of April to first week of May. कह रहा है कि लास्ट वीक ऑफ अप्रैल से लेके फर्स्ट वीक ऑफ मई के बीच में क्या किया जाता है, उस टाइम पे आपका फ्रूट थिनिंग की जाती है, because this is the effective period influencing the fruit bud formation. कह रहा है कि ये वो समय है जब क्या होता है, फ्रूट बड आपकी डेवलप हो रही होती है, उसी टाइम पे क्या कर देते हैं, थिनिंग कर दी जाती है। ठीक है बच्चे, यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं। चलिए यहाँ तक क्लियर हैं तो अब चलते हैं आगे।
बात करते हैं हार्वेस्टिंग की। किसकी बात करते हैं? हार्वेस्टिंग की और यील्ड की। कह रहा है climate change of surface colour high harvesting के लिए क्या इंडिकेशन होता है और कब आपकी हार्वेस्टिंग करनी चाहिए। कह रहा change of surface colour, days from full bloom to harvest and fruit TSS are considered to be the best indication of maturity. कह रहा सरफेस का कलर चेंज हो जाए और आपका कब आपका फ्लावर आए थे उससे आपकी मैच्योरिटी जो है वो, वो आपको पता हो। फुल ब्लूम टू हार्वेस्ट का, full bloom from to harvest आपको डे पता हो, यानी कि कितने दिन हो गए, कब ब्लूम हुआ था, कब हम हार्वेस्ट करेंगे, उसके हिसाब से आप काउंट कर सकते हैं। या आप फ्रूट का TSS, total soluble solid को भी आप देख के उसका टेस्ट करके उससे भी आप मैच्योरिटी को इंडिकेट कर सकते हैं। फिर कह रहा the fresh to for fresh market, fresh market के लिए फ्रूट को हार्वेस्ट करना है। The fruit are plucked when surface colour turn green to yellow. कैसे? अगर आपको फ्रेश मार्केट के लिए भेजना है, यानी कि पास में ही भेजना है, तो आपको कैसा, जैसे ही सरफेस का कलर ग्रीन से येलो टर्न हो आप उसको भेज सकते हैं। उसके बाद कह रहा है full ripe fruits are however harvested for freezing. जो फुल राइप फ्रूट्स हैं वो हार्वेस्टेड किए जाते हैं किसके लिए? फ्रीजिंग के लिए, कैनिंग के लिए एंड ड्राइंग के लिए। किसके लिए? फ्रीजिंग के लिए, कैनिंग के लिए और हार्वेस्ट, अ, ड्राइंग के लिए, यानी कि इनको सुखा के क्या किया जाता है, इनको सुखा के बेचा जाएगा। कह रहा in Himachal Pradesh days from full bloom to harvest and fruit TSS have been standardized for the different varieties to जज the optimum time of harvest. कह रहा है कि जो फ्रूट टीएसएस है और फुल डे ब्लूम है ये अलग-अलग वैरायटी के हिसाब से वेरी करता रहता है। क्या? अलग-अलग वैरायटी के हिसाब से वेरी करता रहता है। तो इसको आप क्या कर सकते हैं, ये आप वो, अ, उतना परफेक्ट नहीं होता है क्योंकि अलग-अलग वैरायटी के हिसाब से अलग-अलग होता है। नॉर्मली जो कलर चेंज वाला स्टेज है उसी से आप हार्वेस्ट कर सकते हैं। ठीक है बच्चे, चलिए यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं। जल्दी से एक बार कमेंट करके बताओ कि हाँ यहाँ तक सारी चीज़ें क्लियर हैं। जल्दी से एक बार कमेंट करके बताओ कि यहाँ तक सारी चीज़ें क्लियर हैं। चलिए फिर हम लोग आगे चलते हैं, आगे बात करते हैं और आगे देखते हैं। जिन्होंने चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया हो, अगर आपको क्लास अच्छी लगी हो तो एक बार चैनल को शेयर जरूर करें, लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी करना ना भूलें। क्या चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आपको क्लास अच्छी लगी हो तो आप ज़रूर करिएगा।
बीएड एंट्रेंस के लिए है सर? नहीं बच्चा, बीएड एंट्रेंस के लिए नहीं है भाई। बीएड एंट्रेंस में agriculture नहीं पूछा जाता है। ये आपकी agriculture, ये जो क्लास है ये agriculture के जितने भी एग्ज़ाम्स हैं उन एग्ज़ाम्स में सब में आने वाली है। ये उन्हीं एग्ज़ाम्स को टारगेट करके की जाती है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। ये है आपका एग्री, ये है आपका adda247 का ऐप। क्या ये है adda247 का मोबाइल ऐप। आप लोगों ने अगर डाउनलोड नहीं किया है तो इसको आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें agriculture का पूरा अलग सेक्शन बना हुआ है, वहाँ पे आप जाके agriculture वाले सेक्शन पे आप इसको इनरोल कर सकते हैं। वहाँ पे आप सारी चीज़ें एक जगह पा सकते हैं। Current affair, daily quiz, job alert, magazine, capsule, जो भी सारी चीज़ें हैं, वीडियोस वगैरह, वो सब यहाँ पे आप पा सकते हैं। उसके साथ साथ आप यहाँ पे क्विज भी पा सकते हैं। क्या यहाँ पे डेली क्विज भी पा सकते हैं जो आपको ऐप पे मिला करेंगे। ठीक है, तो ये है ऐप। जिन्होंने ना डाउनलोड किया हो वो एक बार ज़रूर ऐप को डाउनलोड करें और इसको इनरो-, इनरोल करें। ठीक है बच्चे, चलिए आगे चलते हैं। ये है आपके कंप्लीट वीडियो कोर्स, ये है आपका कंप्लीट Agriculture Foundation का वीडियो कोर्स। जो तैयारी कर रहे हैं, अगर परचेज करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। डिस्काउंट के लिए आपको वाई चार सौ तैंतालीस कोड का इस्तेमाल करना है, वाई चार सौ तैंतालीस का। अगर आप किसी और भी एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं या आपका कोई रिलेटिव्स किसी और एग्जाम्स की तैयारी कर रहा है और वो agriculture adda247 से कुछ भी परचेज करना चाहता है तो भी ये कोड आपका यूज़, तो भी आप ये कोड यूज़ कर सकते हैं। ये कोड आपको सिर्फ और सिर्फ डिस्काउंट दिलाएगा। ज़रूरी नहीं कि आप agriculture के ही उसमें यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, किसी में भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं agriculture adda की वेबसाइट पर या agriculture adda के, अ, ऐप पे। ठीक है, चलिए ये थी आज की हमारी क्लास। और यहाँ पे हम आपको दिखा रहे हैं कि अड्डा पे वेब, अड्डा की वेबसाइट पे आपको, आप जैसे जाएंगे वहाँ पे आपको सारी चीज़ें दिख जाएंगी। तो जो भी आपके यहाँ पे हैं, चाहे आप किसी भी उसकी तैयारी कर रहे हो, मतलब जो लोग और भी किसी एग्ज़ाम्स की तैयारी कर रहे हो, सारी चीज़ें यहाँ पे हैं। ठीक है, सारे एग्ज़ाम्स की तैयारी होती है। किसी भी एग्ज़ाम्स का अगर कोई बैच परचेज़ करना चाहता है तो आप इसमें वाई चार सौ तैंतालीस कोड का इस्तेमाल करके आप मैक्सिमम डिस्काउंट पा सकते हैं। उम्मीद करते हैं कि आपको क्लास अच्छी लगी है। अगर आपको क्लास अच्छी लगी हो तो एक बार शेयर ज़रूर करिएगा अपने जो ग्रुप्स हैं वहाँ पे। ठीक है, और जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो कल फिर मुलाकात होगी सुबह रैपिड फायर की सीरीज़ में ग्यारह बजे। तब तक के लिए जय हिंद।